Hello everyone and welcome back to another lecture of the graph series. आज हम डिस्कस करने वाले हैं strongly connected components के बारे में। ओके, सो जो आपके strongly connected components होते हैं वो बेसिकली क्या होते हैं, देखो जब हम अनडायरेक्टेड Graph की बात करते थे तो हम एक टर्म का यूज़ करते थे कनेक्टेड components, जिसका मतलब क्या होता था कि एक अनडायरेक्टेड Graph है आपका, ठीक है, उसमें हर एक नोड हर दूसरी नोड से क्या है, रीचेबल है, ठीक है। तो in terms of undirected graph हम उस चीज़ को कहते थे कनेक्टेड components. बट जब आपका Directed Graph आ जाता है, राइट, तो ये कंडीशन ट्रू नहीं होती। देखो जैसे ये तीनों एज आपस में कनेक्टेड तो हैं, बट अगर मैं इस एज को कुछ ऐसा कर दूं, ठीक है, तो आप देखो, आप अगर इसका हम नेमिंग कर दें ए बी एंड सी, ठीक है, तो आप ए से बी पे जा सकते हो, बट आप ए से सी पे नहीं जा सकते। तो ये आपका क्या है, ये आपका कनेक्टेड कंपोनेंट नहीं रह गया। तो Directed Graph केस में कभी भी हमें एक ऐसा सब ग्राफ मिले जिसकी हर एक नोड एक दूसरे से रीचेबल हो, ठीक है, हर एक नोड मतलब जितने भी पेयर ऑफ नोड्स आप बना सकते हो सब एक दूसरे से रीचेबल बन जाएं, तो उस ग्राफ के पार्ट को कहा जाता है strongly connected components. जैसे इसकी बात करें, ठीक है, इस बड़े वाले ग्राफ की बात करें तो इसमें आपके पास पांच strongly connected components है। कौन से, आप देखो वन से आप टू पे भी जा सकते हो, वन से आप वाया जा करके थ्री पे भी जा सकते हो, ठीक है। Direct indirect connection possible matter नहीं करता, मैटर क्या करता है कि आप पहुंच रहे हो या नहीं पहुंच रहे हो, रीचेबल है या नहीं है। टू से देखो, टू से आप थ्री पे डायरेक्टली जा सकते हो, टू से आप वन पे भी जा सकते हो। सिमिलरली आप थ्री से वन पे जा सकते हो एंड थ्री से टू पे भी जा सकते हो, ठीक है। तो ये आपका एक कंपोनेंट। देन थ्री, अब यहाँ पे सिंगल ग्राफ है, ठीक है, ये सिंगल नोड है यहाँ पे, बट ये भी आपका क्या है, strongly connected component है एक नोड का, ठीक है। Then strongly connected component three आपका ये वाला हो जाएगा, आप ऐसे इसे भी सॉल्व कर सकते हो। देन एट एंड नाइन, अब एट से आप कहीं और नहीं जा सकते तो एक एस सी सी फोर आपका एट हो गया। देन आप नाइन से एट पे जा सकते हो, बट आप एट से नाइन पे नहीं आ सकते, तो ये भी आपका क्या हो गया, एस सी सी हो गया, ठीक है। तो strongly connected components आपके Directed Graph का बहुत ही इंटीग्रल पार्ट होता है। सो कंक्लूजन क्या है, strongly connected components क्या होते हैं, आपका एक ऐसा सब ग्राफ या आपका ऐसा एक कंपोनेंट ग्राफ का जिसमें हर एक नोड क्या है, रीचेबल है, उसे कहते हैं strongly connected components. And very important term is Directed Graph, ठीक है। ओके, सो, अ, अगर आपको इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा जाएगा रिगार्डिंग एससीसी, तो मेजरली दो तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला पूछा जाता है नंबर ऑफ एससीसीज बताओ इस ग्राफ में कितने, ठीक है, नंबर ऑफ एससीसी। और दूसरा क्या पूछा जा सकता है कि एजेस बताओ कौन कौन सी हैं एससीसी में, ठीक है। जैसे एससीसी वन जो है इसमें कौन कौन सी एजेस हैं या कौन कौन सी नोड पार्टिसिपेट कर रही है, तो ऐसे क्वेश्चन आपसे इंटरव्यू में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो एनीवे इसको कैसे सॉल्व करेंगे, देखो मैं तुम्हें एल्गोरिदम तो बताऊंगा, देखो मैं तुम्हें एल्गोरिदम तो बताऊंगा, बट उससे पहले डेप्थ फर्स्ट सर्च की बात करते हैं। जब हमने अनडायरेक्टेड Graph पढ़ा था और मैंने आपको कहा था कि नंबर ऑफ कंपोनेंट्स फाइंड करो, तो हम डीएफएस से भी इसे कर सकते थे, राइट, मैंने आपको करके दिखाया था। बट क्या सेम हम यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, प्लेन डीएफएस अप्लाई कर सकते हैं? Answer is no. Why, let's try to understand. जैसे सपोज करते हैं मैं वन से डीएफएस कॉल लगाऊंगा, ठीक है, तो मैं वन से जाऊंगा टू पे, ठीक है, तो मैं इसे विजिट कर रहा हूँ, इसे विजिट कर रहा हूँ। देन टू से मैं कहाँ जा सकता हूँ, टू से मैं थ्री पे जा सकता हूँ, मैं थ्री को विजिट कर लेता हूँ। अब थ्री का नेबर ऑलरेडी विजिटेड है, रिकर्जन कॉल वापस आएगी। आप टू के बाद थ्री पे जाओगे, विजिट हो गया। थ्री से आप फोर पे जाओगे, विजिट हो गया। फोर से आप फाइव पे जाओगे, विजिट हो गया, ठीक है। फाइव से आप सिक्स पे जाओगे, सिक्स से सेवन पे जाओगे, देन रिवर्स आते हुए देन फाइव का दूसरा पाथ है एट, देन एट से आप कहीं और नहीं जा पाओगे, राइट। तो हमारी D F S call over हो जाएगी। तो ये हमने एक डी एफ एस कॉल लगाई, इतने को विजिट कर लिया। दूसरी डी एफ एस कॉल आप लगाओगे नाइन पे और नाइन विजिट हो जाएगा। तो अगर हम traditional depth first search use करें तो उसके अकॉर्डिंग खाली दो कंपोनेंट्स है इस ग्राफ में, जो कि क्या है, रॉन्ग है ऑब्वियसली, राइट। यहाँ पे कितने strongly connected components है, पाँच। अब ये फेल क्यों हुआ, देखो वन से आप टू पे जा रहे हो गारंटीड, वन से आप थ्री पे जा रहे हो वाया वाया करके गारंटीड, बट थ्री से वन पे आ रहे हो इसका क्या चेक है, ये तो चेक लगाए नहीं। इसलिए ये अनडायरेक्टेड ग्राफ में वर्क करता है, क्योंकि अनडायरेक्टेड ग्राफ में क्या केस होता है कि अगर आप ए से बी पे जा सकते हो तो डेड श्योर है कि आप बी से ए पे भी जा पाओगे, वही तभी तो एज अनडायरेक्टेड है। बट यहाँ पे ऐसा नहीं है, डायरेक्शन इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। सो दैट इज़ वाई यहाँ पे प्लेन डीएफएस अप्लाई नहीं होता है। ओके, अभी समझते हैं kosaraju एल्गोरिदम के बारे में। तो इसके कुछ स्टेप्स होते हैं, क्या क्या स्टेप्स होते हैं मैं आपको इसका इंट्यूशन बताऊंगा, बट सबसे पहले इसके स्टेप्स क्या हैं। Sort on the basis of finish time of DFS. ये कहता है कि यार आप प्लेन डीएफएस लगाओ और हर एक नोड का फिनिश टाइम नोट करो, ठीक है। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट है अभी हम देखेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे क्या है, create a transpose adjacency. Transpose मतलब पता है ना कि अगर ए से बी पे एज जा रही तो ट्रांसपोज में आप क्या करोगे, बी से ए पे एज को भेज दोगे। बेसिकली एज को रिवर्स करने की बात हो रही है। नेक्स्ट यहाँ पे क्या है, ट्रांसपोज निकालने के बाद apply DFS and count the SCC, ठीक है। तो ये आपकी kosaraju एल्गोरिदम होती है। तीन सिंपल स्टेप्स होते हैं। ओके, बट देखते हैं कि इसकी इंट्यूशन क्या है, ऐसे ये तीन स्टेप्स क्यों आ रहे हैं, ये ट्रांसपोज वगैरह क्यों कर रहे हैं। सो, देखो आइडिया क्या है, जो आपका एससीसी है, ठीक है, एक strongly connected component है, अगर उसकी सारी एजेस को हम रिवर्स भी कर दें, ठीक है, अगर मैं ये एज ले आऊँ, ये एज ले आऊँ और ये एज ले आऊँ, मैंने सारी एज को रिवर्स किया, ध्यान रखना पार्शियल नहीं कंप्लीट रिवर्स कर दिया, तो इससे क्या होगा, ये स्टिल एक एससीसी ही रह गया, ठीक है। अभी भी आप वन से थ्री पे भी जा रहे हो, आप वन से थ्री के थ्रू टू पे भी जा रहे हो, टू से आप वन पे भी आ पा रहे हो एंड टू से वन के थ्रू आप थ्री पे भी आ रहे हो, एंड सिमिलरली थ्री से आप टू पे जा सकते हो एंड टू की हेल्प से आप थ्री से वन पे भी जा सकते हो। So this is still a S C C. अब इसे रिवर्स करने का फ़ायदा क्या हुआ कि एक कॉम्पोनेंट तो कंप्लीटली विजिटेड था, यहाँ कोई फ़ायदा नहीं हुआ, फ़ायदा यहाँ पे हुआ, आप सारी एज को रिवर्स करने की बात कर रहे हो, ठीक है। तो अब देखो सारी एज को रिवर्स कर दोगे, ठीक है, तो ये सब एज क्या हो जाएगी, रिवर्स हो जाएगी। सिक्स से अब आप फाइव पे जाओगे, सेवन से अब आप सिक्स पे आओगे, फोर से आप सेवन पे जाओगे, ठीक है। ये सारी एजेस को मैंने क्या किया, रिवर्स कर दिया। एट से आप फाइव पे जा सकते हो, एट से आप नाइन पे जा सकते हो।
ठीक है, अब इससे फ़ायदा क्या हुआ, ये वाला कंपोनेंट खुद में रीचेबल है, ठीक है, एस सी सी अभी भी खुद में रीचेबल है, ये वाला कंपोनेंट खुद में रीचेबल, ये वाला खुद में रीचेबल, ये वाला खुद में रीचेबल, हर एक कंपोनेंट अभी भी खुद में रीचेबल है। बट क्योंकि हमने एजिस को उल्टा कर दिया तो इससे फ़ायदा क्या होगा, जब आप डी एफ एस कॉल लगाओगे, ध्यान रखना, जब आप डी एफ एस कॉल लगाओगे तो आप एक कंपोनेंट को तो विजिट कर लोगे, इस कंपोनेंट के बाहर नहीं जा पाओगे। ठीक है, यहाँ की एज को आपने रिवर्स कर दिया तो आप इस कंपोनेंट के बाहर नहीं जा पाओगे, तो आप एक डी एफ एस कॉल लगा करके इससे बाहर आ जाओगे। ठीक है, देन आप दूसरी डी एफ एस कॉल यहाँ लगाओगे, इससे बाहर नहीं जा पाओगे, दूसरी डी एफ एस कॉल हो गई। तीसरी डी एफ एस कॉल आप यहाँ पे लगाओगे, इसे तो विजिट कर लोगे, इससे बाहर नहीं जा पाओगे, तो तीन डी एफ एस कॉल हो गई। ठीक है, देन इसे विजिट कर लोगे, इससे बाहर नहीं जा पाओगे, चार डी एफ एस कॉल हो गई। ठीक है, देन इसे तो विजिट कर लोगे, इससे बाहर नहीं जा पाओगे, पांच डी एफ एस कॉल हो गई। अब आपके मन में एक और डाउट आ रहा होगा कि भैया एक बात बताओ, यहाँ पे डाउट क्या यहाँ पे दिख भी रहा होगा, रुको मैं बताता हूँ। देखो ये वाले सब आपने विजिट कर लिए, ठीक है, नेक्स्ट डी एफ एस कॉल जब आप एट पे लगाओगे तो एट का नेबर अब पीछे भी तो हो सकता है, तो हम पीछे तो जा सकते हैं, नहीं तो पीछे ना जा पाए इसलिए हम क्या कर रहे हैं, इसको विजिट कर रहे हैं। ठीक है, ठीक है, ये हमारा कॉन्सेप्ट है। तो इसलिए मैंने आपको बताया था फिनिश टाइम लिखा था ना वहाँ पे, finish time is important, finish time करना है। वो फिनिश टाइम हम क्यों निकाल रहे थे, बेसिकली हम करना क्या चाहते हैं, हम पहले फर्स्ट कंपोनेंट को कम्प्लीटली विजिट कर लेंगे, ठीक है, इसको विजिटेड मार्क कर देंगे, जब ताकि हम जब दूसरे स्ट्रांगली कनेक्टेड कंपोनेंट पे जाएं तो उससे अगर पीछे आ रहे हो तो ये ऑलरेडी पूरा विजिटेड हो। आगे आप जा नहीं सकते, आपने एज रिवर्स कर दी है, पीछे आप जा सकते हो बट आपने उसे विजिट मार्क कर दिया है, तो ये आपने बेसिकली डेड कर दिया, इसको बॉर्डर में सील कर दिया है। आगे जा सकता था वो एज आपने रिवर्स कर दी, पीछे आप जा नहीं सकता क्योंकि आपने विजिट कर लिया। That is why finish time was very important. Same technique हमने यहाँ पे अप्लाई करी, ठीक है, इस पूरे को हमने विजिट करा, ये आगे जा नहीं सकता था, एज को आपने रिवर्स कर दिया, ये पीछे जा नहीं सकता, क्यों? क्योंकि पीछे वाले विजिटेड हैं। सिमिलरली ये आगे जा नहीं पाएगा, एज रिवर्स, पीछे जा नहीं सकता, सारे विजिटेड। सेम इसके साथ, आगे तो कुछ था ही नहीं, पीछे विजिट हो चुका है। समझ में आया? तो ये आपकी kosaraju एल्गोरिथम, बिल्कुल सिंपल साधारण सी एल्गोरिथम। चलो अब एल्गोरिथम का पार्ट वन था फिनिश टाइम निकालना, ठीक है, फिनिश टाइम के अकॉर्डिंग नोड्स को सॉर्ट करना, तो वो अप्लाई करते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक विजिटेड एरे बनाएंगे। तो आपके पास नाइन नोड्स हैं, ठीक है। मैं एक काम करूँगा, मैं इस पर टिक कर दूंगा, टिक मतलब विजिटेड हो गया, ठीक है। मैं एरे नहीं बना रहा, हम कोड में देखेंगे बूलियन एरे, ठीक है। Okay, let's start the traversal. तो हम फर्स्ट नोड से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट नोड आपकी विजिटेड नहीं है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको विजिटेड मार्क करेंगे। अब इसके नेबर पे चलेंगे। इसके कितने नेबर है, एक ही नेबर है टू, तो वहाँ पे आ जाते हैं। टू की बात करें, इसके दो नेबर है, थ्री एंड, अच्छा दो बार थ्री लिख दिया, ओके, इसको चेंज कर देते हैं। सो, 2 के दो नेबर्स हैं, 3 एंड 10। कहाँ पे जाएं? चलो 10 पे आ जाते हैं। Let's mark it as visited. अब 10 का नेबर 1 है विच इज़ ऑलरेडी विजिटेड, ठीक है। तो 10 के लिए आप देखो D F S call over हो गया, ठीक है। ध्यान रखो 10 के लिए D F S call over हो चुका है, आप इससे आगे नहीं जा सकते। तो जिस भी बंदे का D F S call over हो जाए हम क्या करेंगे, उसे अपने स्टैक में इंसर्ट कर देंगे, ठीक है। फिनिश टाइम के अकॉर्डिंग हम कर रहे हैं, राइट। 10 खत्म हो चुका है, 10 को कॉल लगाई गई थी 2 से, तो हम वापस 2 पे जाते हैं, ठीक है। 2 का दूसरा नेबर कौन है, 3, तो 2 के दूसरे नेबर पे चलते हैं। 3 को विजिट मार्क कर देते हैं। अब 3 का नेबर कौन है, 4, ठीक है। 4 को विजिट मार्क कर देते हैं। 4 का नेबर है 5, मार्क कर देते हैं। अब 5 का दो नेबर है 8 एंड 6, आप किसी को भी पहले ले सकते हो, मैं 6 को ले रहा हूँ, ठीक है। So let's mark it as visited. 6 का नेबर है 7, mark it as visited. 7 का नेबर है 4, बट 4 ऑलरेडी विजिटेड था। क्या 7 का और कोई नेबर है? नहीं, तो 7 की भी डी एफ एस कॉल यहाँ पे ओवर हो गई, तो हम इसे भी स्टोर कर देंगे, ठीक है। तो मैं अपने स्टैक में इसे स्टोर करते जा रहा हूँ। पहले 10 आया था, फिर 7 आया। अब 7 से कॉल वापस जाएगी, ठीक है। कॉल आ गई वापस 6 पे। 6 का और कोई नेबर है नहीं, 6 का और कोई नेबर नहीं, तो इसे भी स्टैक में इंसर्ट कर दो, इसकी भी डी एफ एस ओवर। वापस चलते हैं, ठीक है। 5, 5 का दूसरा नेबर है, हाँ जी 5 का दूसरा नेबर है 8, 8 का और कोई नेबर है नहीं, तो 8 को यहाँ इंसर्ट कर देते हैं। 8 की भी D F S call over, ठीक है। अब वापस चलते हैं, 5 की D F S call over हो चुकी है, 8 एंड 6 दोनों पे जा चुका है, तो 5 को यहाँ पे इंसर्ट कर देंगे। वापस चलते हैं, 4 की भी D F S call over, 4 को इंसर्ट कर देंगे। वापस चलते हैं, 3 की डी एफ एस ओवर, वापस चलते हैं, 2 का भी और कोई नेबर नहीं है, ओवर। वापस चलते हैं, 1 का भी और कोई नेबर नहीं है, ओवर, ठीक है। तो आप देखो ये फिनिश टाइम के अकॉर्डिंग सॉर्ट होके आ गया, आपके स्टैक में आपने स्टोर कर लिया। सबसे पहले कौन सा ख़त्म हुआ, 10, सबसे लास्ट में कौन सा ख़त्म होने वाला है, 1। ओके, अब हमने सबको विजिट कर लिया, 9 विजिट नहीं हुआ तो हम 9 से फिर से डी एफ एस कॉल लगाते हैं। 9 का नेबर है आपका 8, 8 आपका ऑलरेडी विजिटेड है, 9 का और कोई नेबर नहीं है, तो इसे विजिट मार्क कर दो और अपने स्टैक के टॉप पे इंसर्ट कर दो। नाउ हमने सारी नोट्स को क्या कर लिया, विजिट कर लिया है, और ये स्टैक में हमने क्या किया, फिनिश टाइम के अकॉर्डिंग इसे सॉर्ट कर लिया है, ठीक है। आप देखो बेसिकली यहाँ पे हो क्या रहा है, जो नोट सबसे पहले फिनिश हो रही है वो स्टैक में सबसे एंड पे है, ठीक है। तो ये हमें फ़ायदा मिल गया। इससे होगा क्या, अभी मैं आपको बताता हूँ। हम डी एफ एस कॉल अब लगाना स्टार्ट करेंगे स्टैक के टॉप से, बट डी एफ एस कॉल लगाने से पहले हमें क्या करना है, रिवर्स कर देना है इन सारी एजेस को, ठीक है। तो चलो इन सारी एज को रिवर्स करते हैं। बाय द वे रिवर्स कैसे करोगे, आपको खाली एडजेसेंसी पलटनी है। अगर आपकी एडजेसेंसी में यू से वी पे एज जा रही है तो आप एक नई एडजेसेंसी लिस्ट बनाओ जिसमें आप वी से यू पे जा रहे हो, ठीक है। चलो मैं इसे रिवर्स कर देता हूँ, ठीक है। ओके, तो मैंने सारी एजेस को रिवर्स कर दिया है। अब हम यहाँ पे दो चीज़ निकाल सकते हैं, एक तो आपका काउंट एंड दूसरा आपके कौन कौन से नोड्स इन्वॉल्व हैं, ठीक है। कितने कंपोनेंट्स हैं, मतलब कितने आपके स्ट्रांगली कनेक्टेड कंपोनेंट के नोड्स हैं।
तो यहाँ पे हम काउंट क्या बनाएंगे, इनिशियली ज़ीरो और नोड्स वाली एम्प्टी लिस्ट, ठीक है, एम्प्टी लिस्ट इसे भी फिल करेंगे। ना अपने स्टैक के टॉप पे जाते हैं, डी एफ एस कॉल लगाएंगे, जितनी डी एफ एस कॉल उतने हमारे पास कनेक्टेड कंपोनेंट। नाइन पे आते हैं, क्या नाइन विजिटेड है? No, so let's mark it as visited और इसे हम अपने लिस्ट में ऐड कर देंगे। नाइन का और कोई नेबर है नहीं, नाइन का आउटगोइंग एज है ही नहीं अब कोई, तो हम कह सकते हैं D F S call over, हमें एक स्ट्रांगली कनेक्टेड कंपोनेंट मिला नाइन के रूप में, ठीक है। तो आप इसे ऐसे क्लोज कर सकते हो। तो ये हमें पहला स्ट्रांगली कनेक्टेड कंपोनेंट मिल गया। दूसरा देखते हैं, ठीक है। तो ऑब्वियसली हमारे स्टैक से रिमूव हो जाएगा। नेक्स्ट वैल्यू है यहाँ पे वन, स्टैक के टॉप पे वन। क्या वन विजिटेड है? नो, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, वन, ठीक है, इसे विजिट कर लेते हैं। नाउ इसके नेबर्स पे चलते हैं, इसका एक ही नेबर है टेन, टेन विजिटेड नहीं है, so let's mark it as visited and insert ten here, ठीक है। टेन का नेबर है two, let's mark it as visited and insert it, ठीक है। अब टू का और कोई नेबर है? हाँ वन है बट विजिटेड है। टू का और कोई नेबर नहीं, आउटगोइंग एज और कोई है नहीं, तो हम कह सकते हैं ये स्ट्रांगली कनेक्टेड कंपोनेंट भी मिल गया। ये क्या था? ये दूसरा कंपोनेंट हमें मिला, ठीक है। पहला कंपोनेंट नाइन मिला, दूसरा कंपोनेंट वन टू एंड टेन मिला। तो आप देखो हम यहाँ पे स्टोर करते जा रहे हैं। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। स्टैक के टॉप पे अगली वैल्यू क्या है? Two, but two is already visited, so skip it. Next क्या है? थ्री, थ्री विजिटेड नहीं है, तो let's mark three as visited, ठीक है। तो थ्री को विजिट कर लेते हैं, यहाँ पे इंसर्ट कर लेंगे थ्री को। थ्री का और कोई आउटगोइंग नेबर है? हाँ टू है, but two is already visited, इसीलिए हमने यहाँ पे फिनिशिंग टाइम यूज़ किया था, ठीक है, कि हम थ्री से पहले टू को सॉल्व कर पाएँ। That is the whole reason behind finding this finishing time. Anyway, so three का और कोई आउटगोइंग एज नहीं है जो कि विजिटेड ना हो, सो वी कैन से ये भी कॉल ओवर, ठीक है। आपको तीसरा कंपोनेंट मिल गया, this is your third component. आगे चलते हैं, नेक्स्ट ऑब्वियसली ये सब रिमूव हो जाएगा हमारे स्टैक से। नेक्स्ट चलते हैं, अगली वैल्यू है फोर। क्या फोर आपका विजिटेड है? No, so let's mark it as visited. अब फोर को इंसर्ट करेंगे, ठीक है। फोर का नेबर कौन है? सेवन, तो मार्क करो विजिट, इंसर्ट करो। सेवन का नेबर है सिक्स, ठीक है, मार्क करो एंड विजिट करो, ठीक है। सिक्स का नेबर है आपका फाइव, फाइव विजिटेड नहीं है, फाइव को इंसर्ट करते हैं, मार्क करते हैं। फाइव का अगला नेबर है four, four is already visited, तो डी एफ एस कॉल अब हमारी ओवर हो जाएगी, ठीक है। तो ये हमारा कौन सा चौथा कंपोनेंट हो गया, ठीक है। अब मैं मतलब छोट जल्दी जल्दी मैं आपको बता रहा हूँ, फाइव का नेबर विजिटेड है, फिर रिकर्जन कॉल वापस जाएगी, मतलब ये तो आप समझ ही गए होगे कि और कोई नेबर नहीं मिलेगा तो रिवर्स आते जाएंगे। एनीवे, सो हमारे पास ये हमारा कौन सा कंपोनेंट था, चौथा कंपोनेंट था। नेक्स्ट चलते हैं, तो हमारे स्टैक के टॉप पे अगली वैल्यू क्या है, फाइव। क्या फाइव आपका विजिटेड है? Yes, skip it. Next value है एट, क्या एट आपका विजिटेड है? नो, ठीक है। तो let's mark eight as visited. यहाँ से क्या हुआ, नया कंपोनेंट शुरू हुआ। एट का नेबर है five, already visited, so skip it. Eight का दूसरा नेबर कौन है, nine, but nine is also visited, ठीक है, नाइन भी विजिट हो चुका है, तो वी कैन से ये एक सिंगल कंपोनेंट है, ठीक है। तो ये आपका आ, तो ये आपका काउंट क्या हो गया, प्लस वन, पांच कंपोनेंट हमें मिल चुके हैं। नेक्स्ट चलते हैं, अगली वैल्यू है six, already visited, skip. Seven already visited, skip.
टेन, क्या टेन आपका विजिटेड है? टेन यहाँ पे, yes ten is also visited, तो यू कैन स्टॉप इट, ठीक है। तो हमने सबको विजिट कर लिया और ये हमारे क्या बन गए, पाँच strongly connected component बन गए, ठीक है। So this was nothing but your Kosaraju algorithm. Simple तीन स्टेप्स। सबसे पहले फिनिश टाइम देखना है, स्टैक में स्टोर करने का क्या फ़ायदा है, जिसका फिनिश टाइम सबसे पहले वो स्टैक के बॉटम पे, जिसका फिनिश टाइम सबसे लेट है वो स्टैक के टॉप पे। इस कोऑर्डिनेशन से हमने क्या किया, नोड्स को इंसर्ट किया है, ओके। तो आई थिंक अभी ये एल्गोरिथम बहुत ज़्यादा क्लियर है। चलो इसका कोड डिस्कस करते हैं, ठीक है, and then we'll jump on to the time complexity. Okay, so ये है हमारी kosaraju algorithm. इनपुट में आपको total number of nodes as well as adjacency list given है। सबसे पहले हमने क्या किया, एक विजिटेड मार्क किया, ठीक है, एक स्टैक क्रिएट किया और हमने डीएफएस कॉल लगा दी। बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, हर एक नोड को विजिट कर रहे हैं और जिसका डीएफएस कॉल ओवर होता जा रहा है उसे अपने स्टैक में इंसर्ट करेंगे, ठीक है, स्टैक डेटा स्ट्रक्चर में। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक फंक्शन रखा है डीएफएस, ठीक है। अब ये डीएफएस क्या करेगा, ये रहा DFS node visited adjacency as well as stack. तो सबसे पहला रूल क्या होता है डीएफएस का, नोड को विजिट करो, देन उसके नेबर्स पे आइट्रेट करो, जितने भी नेबर अनविजिटेड हैं उसे आप जा करके विजिट करो। एक बार आपके डीएफएस कॉल ओवर हो जाए, यानी कि इस फॉर लूप के बाद, तो आप उस नोड को क्या करो, अपने स्टैक में इंसर्ट कर दो, ठीक है। तो यही हमने यहाँ पे फर्स्ट स्टेप में किया। ओके, नेक्स्ट हमने क्या किया, ट्रांसपोज वाली एडजेसेंसी लिस्ट क्रिएट करी। मतलब अगर एज जा रही है यू से वी तो हमने इसे वी से यू कर दिया। तो ये यहाँ पे मैंने किया, जो क्वेश्चन में एडजेसेंसी गिवन था हमें उसको आइट्रेट किया। अब ये एज कहाँ से कहाँ तक जा रही है, ये आई वाली नोड से आई टी तक जा रही है, बट मैंने इसे उल्टा स्टोर कर दिया, आई टी से आई पे जाने लगी अभी ये, ठीक है। तो ये हमारी ट्रांसपोज वाली एडजेसेंसी। नेक्स्ट हमने यहाँ पे क्या किया, सिंपल अपने कंपोनेंट काउंट करें, जितनी डीएफएस कॉल उतने कंपोनेंट। तो स्टैक के टॉप से आप नोड को निकालो, अगर नोड विजिटेड नहीं है तो आप क्या करोगे, काउंट प्लस प्लस एंड यहाँ पे डीएफएस कर लोगे। बेसिकली इस strongly connected components में सारी नोड्स को विजिट कर लो। तो ये मैंने यहाँ पे डीएफएस काउंट लगाया, ठीक है, बिल्कुल सेम कोड है, बस स्टैक में इंसर्ट नहीं हो रहा है, दैट्स इट, ठीक है। नोड को विजिट करो, नेबर्स पे आइट्रेट करो, जो भी नेबर अनविजिटेड है उसे जाके विजिट करते रहो, दैट्स इट। और जो हमारा काउंट है उसको हम रिटर्न कर सकते हैं। चलो इसे रन कराते हैं, hopefully it will work and it did. Now let's try to submit it. क्या बात है, बढ़िया बढ़िया बढ़िया, 1.88, ठीक है। सो ये थी Kosaraju algorithm. Now what will be the time complexity of this approach. हमने सबसे पहले यहाँ पे क्या किया कि ओ ऑफ एन टाइम इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी, ठीक है, आपके डीएफएस लगाने की time complexity almost big O of n plus n हो गई, ठीक है। एन टाइम्स आपने एन नोड्स को विजिट करा है, ओके। एन इंटू एन क्यों नहीं हो रही, क्योंकि ऑब्वियसली हम विजिट कर लेंगे अगर किसी को, तो दोबारा डीएफएस कॉल वहाँ पे नहीं जाएगी, ठीक है, इसलिए यहाँ पे चेक लगाया है। Anyway so n plus n आपका ये वाला ऑपरेशन हो गया, नीचे वाला भी आपका ये जो ये वाला है डीएफएस कॉल, ये भी कितना होगा, एन प्लस एन ही होगा, ठीक है, ये भी ले दे करके कितना होगा, n plus n. Then next हमने यहाँ पे क्या किया, खाली एडजेसेंसी लिस्ट एक नई क्रिएट करी, दैट विल बी, सो ये जितनी एज होगी उतनी बार चलेगा, ठीक है, तो ओ ऑफ ई हो गया। तो एन प्लस ई ओवरऑल आपकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इस अप्रोच की।
So yeah that's it. I hope तुम्हें kosaraju algorithm बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी।